क्वेश्चन है, आपको LCM बताना है, ये टर्म्स आपको जो दिए गए हैं इनका आपको LCM ज्ञात करना है। सबसे पहले इस टर्म्स को देखिए, यहाँ से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, यहाँ से ए बी कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में आ जाएगा ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। मैं यहाँ पर लिखता हूँ ए बी जब हमने कॉमन लिया यहाँ पर तो ये हो गया आपका ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। अब दूसरे टर्म्स को देखिए, इस वाले टर्म्स को देखिए, यहाँ से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, यहाँ से आप बोलेंगे तो यहाँ से हम A square B square common ले सकते हैं, तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, ए ए माइनस का ये बचेगा कितना आपका बी बचेगा। तो यहाँ से जब हमने A square B square common लिया तो ब्रैकेट में क्या बचा, ए माइनस का बी। अब थर्ड टर्म्स को देखिए, थर्ड टर्म क्या है हमारा, थर्ड थर्ड टर्म्स ये है, तो ये तो खुद ए बी है, यहाँ से तो कुछ कॉमन लेने की जरूरत नहीं है। LCM क्या होता है, अब इसका LCM लेना है तो LCM में जो है सारी संख्या आनी चाहिए, यानी कि सारे नंबर जैसे कि तीन छः और आठ का हमें LCM लेना है तो यहाँ से तीन आएगा तो ही आएगा, दो का फैक्टर क्या होता है टू इंटू थ्री, यानी कि तीन एक बार आ गया तब क्या आएगा थ्री इंटू टू आएगा, और एट का फैक्टर क्या होता है फोर इंटू टू, टू तो आ गया, अब आएगा क्या आपका फोर आएगा। इस तरीके से इन सारे नंबर्स को जो है यहाँ पर आना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर ए बी है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर है और यहाँ पर ए बी है, तो ए बी तो आएगा ही आएगा, और एक एक्स्ट्रा क्या बच रहा है ए स्क्वायर में, यहाँ से भी एक ए बी अब बच रहा है ना, यहाँ से ए स्क्वायर बी स्क्वायर करेंगे, यानी कि A B into A B करेंगे तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर होगा, तो यहाँ से एक ए बी एक्स्ट्रा बच रहा है तो ये भी आएगा, यानी कि हो जाएगा कितना आपका ए स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा। तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर देख लेते हैं ऑप्शन में, ये नहीं हो सकता है, ये नहीं हो सकता है, दो ऑप्शन ए और बी दोनों में से कोई एक होंगे। ओके, अब यहाँ से देखिए ए बी यहाँ पर भी है, ए बी यहाँ पर भी है, और यहाँ पर क्या है आपका ए माइनस का ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर है, तो ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा आपका ए बी तो आएगा ही आएगा, ए माइनस का बी तो आएगा ही आएगा। जब इसको आप फर्दर ब्रेक करेंगे तो ये क्या आएगा, ए प्लस बी आएगा और ए माइनस का बी आएगा, यही आएगा ना ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। तो ए ए माइनस बी तो आ गया हमारा, बचा क्या ए प्लस बी बच गया, बचा क्या आपका ए प्लस बी बच गया, ए प्लस बी बच गया, तो यही आपका LCM हो जाएगा इसका A square B square into A square minus का बी स्क्वायर। ये किसका फार्मूला है, स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, तो यही आपका क्या हो जाएगा LCM हो जाएगा। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का, सॉरी सॉरी ए नहीं बी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।